वेलकम टू स्पोर्ट सरीना भारत और ऑस्टेलिया के बीच चार मैचों की टेस्ट सीरीज का फाइनल मुकाबला ब्रिस्बेंस के गाबा में खेला जा रहा है रविवार 17 जनवरी को मैच का तीसरा दिन था और तीन दिन का खेल समाप्त हो गया है भारतिय टीम अपनी पहली पारी में सभी विकेट खोकर 111.4 ओवर में 336 रन मना पाई इस तरह ऑस्टेलिया को 33 रन की बड़त मिली ऑस्टेलिया की टीम ने 6 ओवर में बिना विकेट खोए 21 रन मनाए है डेबिड वार्नर 20 और मारकस हैरिस एक रन मनाकर नाबाद लोटे है इस तरह अब मेजवानों के पास 54 रन की बड़त हो गई है इस मुकाबले की बात करें तो और्स्टेलिया टीम ने टॉस जीत कर पहले वल्लेवाजी चुनी थी और मारनस लाबुसेन के सतक के दम पर कंगारू टीम ने 379 रन का स्कोर बनाया था वहीं भारती टीम दूसरे दिन सिर्फ एक सत्र खेल सकी क्योंकि बारिस ने मैच में खरल डाल दिया था दूसरे दिन के खेल समाब थोने तक भारती टीम ने 2 विकेट खो कर 26 ओवरों में 62 रन मना लिये थे भारत ने रोहिस सर्मा और सुबमन गिल का विकेट खोया था बारत की पहली पारी सारदुल और सुन्दर की फिप्टी तीसरे दिन के पहले सत्र में भारत को पारी का तीसरा जटका लगा चेतेस और पजारा 94 गैंदों में 25 रन मना कर जोस हैजलबुट की गैंद पर टिम पैन के हाथों कैच आउट हो गए भारत का चौथा विकेट कप्तान अजिंक रहाने की रूप में गिरा जो 93 गैंदों में 37 रन मना कर मिचल स्टार्क की गैंद पर मैथ्यू बैट के हाथों कैच आउट हुए पांचमा जटका भारत को मैंक अग्रबाल के रूप में लगा जो 75 गैंदों में 38 रन मना कर जोस हैजलबुट की गैंद पर इस्टीव स्मित के हाथों कैच आउट हुए रिशाप पंत के तौर पर छटा जटका भारती टीम को लगा जो 29 गैंदों में 33 रन मना कर जोस हैजलबुट की गैंद पर कैमरोन गिरीन के हाथों कैच आउट हुए साथ में विकेट के लिए वासिंग्टन सुंदर और सारदुल ठाकुर के वीच 50 से ज़्यादा रन की साज़ेदारी हुई डेब्यू इनिंग में सारदुल ठाकुर ने दमदार अर्दिस्ततक जड़ा उन्होंने महज 90 गैंदों में अपना पहला टेस्ट अर्दिस्ततक पूरा किया इस दौरान उन्होंने नाथन लियोन की गैंद पर छक्का जड़ा और टेस्ट करियर की पहली 50 पूरी की सारदुल के बाद बॉसिंटन सुन्दर ने भी अर्दिस्ततक जड़ा उन्होंने 108 गैंदों में अपने इंटरनेशनल करियर का पहला अर्दिस्ततक जड़ा भारत को सातमा जटका सारदुल ठाकुर के रूप में लगा जो 115 गैंदों में 60 रन मनाकर पैट कमिंस की गैंद पर किलीन बोल्ड हुए आठवी सफलता औस्टेलिया के वो जोस हैजल बोर्ड ने दिलाई उन्होंने नबदीट सेनी को 5 रन के निजी स्कोर पर स्टीब स्मित के आतों कैच आउट कराया भारत को 9 जटका वासिंटन सुंदर के रूप में लगा जो 62 रन की दमदार पारी खेल कर मिचल स्टार की गयन पर केमरोन ग्रीन के हातों कैच आउट हुए भारत का आखरी विकेट मुहम्मद सिराच की रूप में गिरा सिराच को 13 रन के निजी स्कोर पर जो सहजलबुन ने किलीन बोल्ट किया फोर मोर वीडियोज स्टे कनेक्टिड